बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन खैरियत से होंगे और मेहनत करके पढ़ाई कर रहे होंगे। मैं हूं आपकी मौलमा मिस आयशा नवाज़। हम पढ़ रहे हैं उर्दू जमात चहारम। हमने सबक नंबर बीस, हम सबक नंबर बीस पढ़ रहे हैं, जिसका उन्वान है नसीहत। आज हम इसको तीसरे हिस्से में पढ़ेंगे। आज के हासिलात ताल्लुम हैं इबारत पढ़कर उसके ख़ास निकात तहरीर कर सकें, यानी इबारत के जो अहम बातें होती हैं, जो अहम निकात होती हैं, आप उनको तहरीर कर सकें। नज़्म या अशार को नसर में तब्दील करके लिख सकें। सबक का आगाज़ करने से पहले इस्लामी नुक्ता नज़र देखते हैं। हज़रत लुकमान की नसीहत अपने बेटे के लिए हम हज़रत लुकमान की लुकमान की नसीहत पढ़ रहे हैं। और लोगों और लोगों से बेरुखी मत अपनाओ और ज़मीन पर तकब्बुर से मत चलो। बेशक अल्लाह ताला किसी मुतकब्बिर को पसंद नहीं फरमाते। तो आज की नसीहत में हज़रत लुकमान अपने बेटे से क्या कह रहे हैं कि लोगों से बेरुखी मत बर, बरतो। यानी बेरुखी हम कहते हैं बेतवज्जही को। कुछ लोग आपने देखा होगा ऐसे होते हैं जिनके साथ कोई दोस्ती करना भी पसंद नहीं करता। तो आप ऐसे ना बने कि लोग आपसे दूर हटें। आप बल्कि आप अगर कोई आपसे बात करता है तो उसकी तवज्जो से बात सुनें और उन्हें ये एहसास दिलाएं कि आप उनके लिए यहाँ पर मौजूद हैं। इसी तरह ज़मीन पर तकब्बुर से मत चलो। तकब्बुर ऐसी एक ऐसा एहसास होता है कि आप ख़ुद को दूसरों से बेहतर समझें और दूसरों को अपने से कमतर समझें। तो अल्लाह ताला ने फरमाया है कि बरतरी का मयार सिर्फ़ तकवा है। किसी दुनियावी बात की वजह से किसी को किसी पर कोई तरजीह नहीं। हम सब लोग एक जैसे हैं, एक बराबर हैं। हम सब एक दूसरे की इज़्ज़त करें और एक दूसरे का एहतराम करें, ये हम पर लाजिम है। ज़मीन पर तकब्बुर से मत चलें। अल्लाह ताला को तकब्बुर करने वाला इंसान बिल्कुल पसंद नहीं। दोहराई में आपके लिए एक सवाल है। नज़्म का जो हिस्सा आपने कल पढ़ा था उसमें क्या क्या नसीहत की गई थी? तो आप वीडियो को रोकेंगे और अपनी मुअल्लिमा को या अपने मुअल्लिम को बताएंगे कि नज़्म का जो हिस्सा आपने कल पढ़ा था उसमें आपने क्या क्या नसीहतें पढ़ी थी। वीडियो रोकें और अपनी मुअल्लिम को बताएं। जी बच्चों, आपने अपने सवाल का जवाब दे दिया होगा। आप आपको याद है आपने कल चंद अशार पढ़े थे जिनमें कुछ नसीहतें आपको की गई थी और वही नसीहतें आपने अपने मुअल्लिम या मुअल्लिमा को बतानी थी।
कबल अज़ पढ़ाई में आपको दो सवालात दिए गए हैं। अगर जमात में आपका दोस्त आपसे बुरा सलूक करे तो आप क्या करेंगे? दूसरा सवाल है, अगर कोई भिखारी आपसे पैसे मांगे तो आप कितने पैसे देते हैं? आप वीडियो को रोकेंगे और इन दोनों सवालात के जवाबात दें। जी तो बच्चों, आपने सवालात के जवाबात दिए होंगे। आज आप सबक नज़्म के दूसरे निस्फ़ की बुलंद खानी करेंगे। कल आपने इस नज़्म के पहले निस्फ़ की बुलंद खानी कर ली थी। मैं आपके लिए इन अशार को पढ़ती हूँ। है शर्मिंदगी उसके दिल में, है शर्मिंदगी उसके दिल का इलाज, सज़ा और मलामत की क्या एहतियाज। गर्ज़ की भलाई तो है एक मर्ज़, भलाई करो तो करो बेगर्ज़। जो मोहताज मांगे तो दो तुम उधार, रहो वापसी के ना उम्मीदवार। जो तुमको खुदा ने दिया है तो दो, न खिस्त करो इसमें जो हो सो हो। ये आपके आज के अशार हैं, आपने इनको मेरे साथ साथ दोहराया। अब हम इनकी वजाहत देखते हैं। है शर्मिंदगी उसके दिल का इलाज, सज़ा और मलामत की क्या एहतियाज। यानी अगर कोई आपके साथ बुरा रवैया इख्तियार करता है, कोई आपको बुरी बात कहता है, कोई आपके साथ बुरा सलूक करता है, तो आपको, आपने क्या करना है? आपने बदले में उसके साथ अच्छाई करनी है, भलाई करनी है। इस तरह से वो शर्मिंदा होगा और यही शर्मिंदगी उसके दिल का इलाज है, यही पशेमानी उसके दिल का इलाज है, यही पशेमानी उसके अंदर से वो बुराई ख़त्म कर देगी। तो सज़ा और मलामत की क्या ज़रूरत है? जब इस तरह से किसी की बुराई को दूर किया जा सकता है अच्छाई से, तो सज़ा और मलामत की क्या ज़रूरत है? गर्ज़ की भलाई तो है एक मर्ज़, भलाई करो तो करो बेगर्ज़। यानी अगर आप किसी के साथ भलाई करते हैं, आप किसी की मदद करते हैं, तो बेगर्ज़ भलाई करें, बदले में बदले की उम्मीद ना रखें, जवाब में अच्छाई की उम्मीद ना रखें, बल्कि बेगर्ज़ भलाई करें। जो मोहताज मांगे तो दो तुम उधार, रहो वापसी के ना उम्मीदवार। यानी अगर कोई आपसे मदद मांगता है तो यकीनन वो ज़रूरतमंद है, इसीलिए आपसे मदद मांग रहा है, तो आप उसकी मदद करें। अगर आप किसी को पैसे चाहिए, आप उसको पैसे उधार दें। अगर वो आपसे आपकी कोई चीज़ उधार लेता है, जैसे जमात में किसी बच्चे के पास कोई पेंसिल या रबड़ वगैरह ना हो और वो आपसे मांगे, तो आप उसको दें और वापसी और वापसी के लिए उससे फिर सवाल ना करें कि मेरी चीज़ वापस करो। अगर वो आपको वापस करे तो ये बहुत अच्छी बात है, और अगर वो आपको वापस ना कर पाए, अगर उसके पास वसाइल ना हों कि वो आपको आपकी चीज़ वापस कर पा कर सके, तो आप उस पर नाराज़ ना हों।
जो तुमको खुदा ने दिया है तो दो, न खिस्त करो इसमें जो हो सो हो। तो बच्चों, खिस्त लफ्ज़ का मतलब आपने कल लुग़त से देखा होगा, ये आपके सवालात में इसीलिए शामिल किया गया था ताकि आप शेर पढ़ने से पहले इसका मतलब जान सकें। इसका मतलब है कंजूसी, यानी अल्लाह ताला ने आपको जो कुछ भी दिया है आप उसे आगे तकसीम करें। आपको जो कुछ मिला है आप उससे फ़ायदा उठाएं और फिर आगे तकसीम कर दें। जब आपके पास वसाइल मौजूद हों तो कंजूसी बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। तो ये हमारे आज के अशार थे जिनमें आपने कोई ना कोई नसीहत सीखी। हर शेर में आपको एक नसीहत की गई है। अब देखते हैं इनफिरादी सरगर्मी में क्या है। आज आपने नज़्म मुकम्मल कर ली, पूरी नज़्म को नसर की शक्ल में लिखें। तो बच्चों, आप अशार को नसर में बदलना सीख चुके हैं। अब आप वीडियो को रोकें और पूरी नज़्म जो आप पढ़ चुके हैं इसे नसर में तब्दील करें। जी बच्चों, आपने कर लिया होगा। गिरोही सरगर्मी में आपके पास सरगर्मी है जो आपने कल भी की थी। हार्ट चार्ट की मदद से फूल की पत्तियां बनाई और उन पत्तियों में नसीहत लिखी। तो आज आप इस सरगर्मी को मुकाबले की सूरत में करेंगे। हर गिरोह जो है वो अलग रंग का हार्ट चार्ट इस्तेमाल करेगा और ज़्यादा से ज़्यादा खूबसूरत फूल बनाने की कोशिश करे और बेहतरीन फूल वाले गिरोह की भरपूर हौसला अफजाई की जाएगी। आप ये सरगर्मी करेंगे, हर गिरोह अपना अपना फूल बनाएगा और उसमें खुश ख़ती से नसीहतें लिखेंगे। फिर बेहतरीन फूल जो बनेगा आप उसे जमात में आवेज़ां कर दें और बाकी हर गिरोह का फूल आप अब गिरोह के तमाम अफराद बारी बारी अपने घरों में आवेज़ां करें। इससे ये होगा कि आपके बहन भाई और आपके वालिदैन और आपके घर में आपके आने वाले दोस्त और आपके कज़न्स वो सब भी उन नसीहतों को पढ़ेंगे और उन पर अमल करेंगे और आपके वालिदैन जब आपकी इस कोशिश को देखेंगे तो खुश होंगे और आपकी हौसला अफजाई भी करेंगे। अब आप वीडियो रोकें और ये सरगर्मी करें। जी बच्चों, आप सब ने अपने अपने फूल तैयार कर लिए हैं। आप सबके फूल यकीनन बहुत खूबसूरत होंगे। मश्क के सवालात देखते हैं। सवाल नंबर एक के वो जुज़ आपको दिए गए हैं जो आपके आज के सबक से मुतल्लिक हैं। शेर शेर की तरतीब दुरुस्त करके पढ़ें।
सवाल नंबर छः है आपका, शेर की तरतीब दुरुस्त करके पढ़ें। यहाँ पर आपको एक शेर दिया गया है जिसके अल्फाज की तरतीब को आगे पीछे कर दिया गया है। बेतर बेगर्ज़ करो तो भलाई करो, मर्ज़ एक है भलाई तो गर्ज़ की। आपने देखा है इन अल्फाज की तरतीब ख़राब है, आप इसको, आप इन अल्फाज को तरतीब से लिखेंगे और मिसरे दुरुस्त करेंगे। इसी तरह आपको सवाल नंबर चार के मुतलका जुज़ दिए गए हैं। सवाल नंबर पाँच के इनके आप जवाबात कापी पर लिखेंगे। सवाल नंबर पाँच के जवाबात आप तफसील से लिखेंगे। सवाल नंबर छः में आपको दो अशार दिए गए हैं जिन्हें आपने नसर में तब्दील करना है। आपने अशार को नसर में तब्दील करने की सरगर्मी भी की, इसलिए आपके लिए ये बहुत आसान होगा। इसके बाद आपके लिए Worksheet है जिसमें दो सवालात दिए गए हैं, इसको आप घर से मुकम्मल करके लाएंगे। इसके साथ घर के काम में आपको दिया गया है सबक में शामिल सूरा रहमान की आयत अरबी में खुशखत तहरीर करें। बच्चों आप देखेंगे आपके सब आपके सबक में क्या आप जानते हैं कि उन्वान के तहत सूरा रहमान की एक आयत दी गई है, आपने उसी को खुशखत तहरीर करना है। उसके साथ आपको एक और सरगर्मी घर के काम के लिए दी गई है। इस नज़्म से आपने क्या नसीहत हासिल की? वालिदैन के सामने ये नज़्म बुलंद आवाज़ से दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ और रवानी के साथ पढ़ें और उन्हें बताएं कि इस नज़्म में मौजूद नसीहतों में से आप किन किन नसीहतों पर अमल करते हैं। आपने ये नज़्म पढ़नी है और अपने वालिदैन को बताना है कि आप किन किन नसीहतों पर अमल करते हैं और अगर कुछ बातें ऐसी हैं जिन पर आप अभी अमल नहीं करते तो आप उनको अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लेंगे। तो बच्चों ये हमारा आज का सबक था। आपने नज़्म की बुलंद खानी की, उसका मफ़हूम भी जाना और आपको Worksheet दी गई है जिसमें आप लिखेंगे कि आपने इस नज़्म से क्या सीखा। कल हम इस सबक को अगले हिस्से में पढ़ेंगे, तब तक अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़, शुक्रिया।